हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। और bsc1stsemester वालों के लिए आज हम पढ़ेंगे Cauchy mean value Theorem। इससे पहले क्लास में हमने आपको रोले की प्रमेय और लैग्रेंजियन मीन वैल्यू Theorem भी करा दी थी, तो अगर आपने वो नहीं देखी है तो चाहे तो आप डिस्क्रिप्शन में हम आपको प्लेलिस्ट दे देंगे, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज पढ़ेंगे Cauchy mean value Theorem। ये बिल्कुल वैसी ही है जैसी हमने आपको लैग्रेंजियन मीन वैल्यू Theorem और रोले की प्रमेय कराई थी, वैसी ही है, बस उसमें क्या था, केवल फंक्शन एक चल रहा था एफ एक्स। यहाँ पर क्या है, फंक्शन दो चलेंगे, एक एफ एक्स चलेगा और एक फाई एक्स चलेगा, और बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर भी सेम रहेंगी। तो चलिए यहाँ पर बताते हैं। सबसे पहले लिखा हुआ है कि सबसे पहले इसका अगर स्टेटमेंट आए तो स्टेटमेंट आपको यही लाइंस लिखनी पड़ेंगी। तो ये लाइंस सारी सेम रहती हैं। जब हमने आपको मीन वैल्यू Theorem कराई वहाँ पर भी ये सारी चीज़ें सेम थी, रोले की प्रमेय कराई वहाँ पर भी ये पॉइंट सेम थे। मतलब कुल मिलाकर स्टेटमेंट जो है वो आपका सेम रहेगा, बस जगह जगह पर थ्योरम्स के अकॉर्डिंग आपकी एफ डैश सी की वैल्यू बदलती रहती है। ठीक है, रोले की प्रमेय में क्या था, एफ डैश सी जो था वो जीरो के बराबर था। उसके बाद मीन वैल्यू Theorem में क्या था, एफ बी माइनस का एफ ए अपॉन में बी माइनस ए था एफ डैश सी की वैल्यू। यहाँ पर अभी हम आगे देखेंगे कि क्या था। ठीक है, तो ये तो सारी हमने बातें आपको पिछले क्लास की बता दी। अब इसका स्टेटमेंट देखिए, जैसा हमने आपको बताया कि दो फंक्शन होंगे, एक एफ एक्स होगा और एक फाई एक्स होगा। तो लिख दिया कि यहाँ पर दो फंक्शन दे रखे हैं, यदि दो function f x and phi x satisfy the condition given below, मतलब अगर सेटिस्फाई करते हैं इन तीन कंडीशंस पर तो क्या होगा, Cauchy mean value Theorem applicable होगी। ठीक है, तो पहला पॉइंट क्या है, f x and phi x are continuous in the close interval a comma b। ये सेम वही लाइन है जो हमारी मीन वैल्यू Theorem में थी। वहां पर क्या था, केवल एक फंक्शन था एफ एक्स, यहाँ पर एक फंक्शन और बढ़ गया फाई एक्स, बाकी सारी चीजें सेम है। नेक्स्ट पॉइंट में हमारा क्या होता है, डिफरेंशिएबल के लिए, तो आप चाहे इस तरीके से डैश लगाकर लिख दीजिए, या आपको अगर नहीं ऐसा चाहते हैं तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं f x and phi x क्या लिखेंगे, is differentiable, तो आपको डिफरेंशिएबल लिखना पड़ेगा। यहाँ पर ऐसे ही हमने दिखा दिया डैश लगाकर कि ये डिफरेंशिएबल है और ये एग्जिस्ट करेगा किसमें, a comma b open interval के लिए। ये जो बड़े ब्रैकेट होते हैं इन्हें क्लोज्ड इंटरवल कहते हैं, और जो छोटे ब्रैकेट लगे होते हैं इन्हें हम ओपन इंटरवल कहते हैं। ठीक है, फिर थर्ड पॉइंट में क्या आ जाएगा, थर्ड कंडीशन में कि एफ डैश एक्स जो होगा वो जीरो के बराबर नहीं होगा for any point in a comma b, मतलब ए कॉमा बी का कोई भी पॉइंट के लिए इसका मान जीरो के बराबर नहीं होगा, कुछ ना कुछ वो वैल्यू होगी। फिर आगे क्या लिखा है, then there exist at least a point, यानी वो एग्जिस्ट करेगा कोई ना कोई पॉइंट पर, जो पॉइंट है सी, और सी किस में बिलोंग करेगा, ए कॉमा बी में। फिर फॉर्मूला क्या है एफ डैश सी का, तो एफ डैश सी में देखिए फॉर्मूला क्या हो गया है इसका, f dash c is equals to एफ बी माइनस का एफ ए अपॉन में यहाँ आ गया है, इसके अपॉन में जब फाई डैश सी आएगा तो फाई के अकॉर्डिंग यहाँ पर फाई बी और माइनस का फाई ए लिख दिया। देखिए कितना आसान है, जब ये लिखा तो एफ बी माइनस ए लिख दिया, फिर उसके बाद जब हमने फाई डैश सी लिखा तो फिर क्या लिखा, फाई नीचे लिख दिया। बाकी सारी चीज़ें तो सेम ही है, बिल्कुल ये मीन वैल्यू Theorem के ही जैसा है, तो आपको इसके स्टेटमेंट याद कर लेना है। अब हम आपको इसका सवाल बताते हैं। सवाल भी बहुत आसान है, जैसे हम पहले लगाते थे वैसे ही लगाएंगे। देखिए क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आएगा आपके पेपर में कि फाइंड सी, क्या लिखा है, फाइंड सी, या ऐसे भी आ सकता है कि आपको क्या करना है, verify Cauchy mean value theorem. ये पूरा लिखकर आपके पेपर में आएगा, Cauchy mean value theorem for the function. आपको फंक्शन दोनों दे रखे हैं, इंटरवल भी दे रखा है, आपको क्या करना है, सी फाइंड करना है और या तो वेरीफाई करनी है Cauchy mean value Theorem. चलिए करते हैं। और ये क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा गया है, GM of A and B is under root A comma B, मतलब जो अभी आपका सी का आंसर आएगा वो under root A comma B आएगा, यही आएगा भी, आपको ये प्रूफ कर कर दिखाना पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए करते हैं। सबसे पहले क्या किया हमने, फंक्शन ले लिया, ले लिया फंक्शन। इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले हम इंटरवल को पुट करते हैं। पुट कर दिया, पहले में ए पुट कर दिया एक्स की जगह पर, फिर बी पुट कर दिया, ऐसे दूसरे फंक्शन में भी ए पुट कर दिया, बी पुट कर दिया। ठीक है, इतना करने के बाद हम क्या करते हैं, डैश निकालते हैं, मतलब क्या करते हैं, डिफरेंशिएशन करते हैं। तो आपको दोनों फंक्शन, जो काम आप एक फंक्शन के लिए करेंगे वही काम दूसरे फंक्शन के लिए भी करेंगे। तो कि ये फंक्शन है हमारा, इसका हमने डैश निकाल लिया, ठीक है, मतलब डिफरेंशिएशन एक बार कर दिया, एक्स की रिप्लेस कर दिया सी में, तो देखिए लिखा हुआ है ये। फिर दूसरा फंक्शन ले लिया हमने फाई वाला, फाई का भी हमने क्या किया, डैश निकाल लिया, और डैश निकालने के बाद इसका भी आपको सी निकाल लेना है, मतलब कि एक्स को रिप्लेस कर दीजिए सी में, कर दिया, दोनों चीज़ें कर दी। Theorem के अकॉर्डिंग जो हमारी थ्योरी थी वो सारी थ्योरीज आपको वी सी that करके लिख देनी है, जो अभी हमने आपको पढ़कर बताई थी। फॉर्मूला लिख दिया। अब सारी वैल्यूज़ आपको पता ही हैं, ये भी सारी वैल्यूज़ अभी हम ऊपर निकाल चुके हैं। सारी वैल्यूज़ को आपको यहाँ पर पुट कर देना है। पुट कर दीजिए, पुट करेंगे तो अंडर रूट सी से अंडर रूट सी कैंसिल हो गया, टू से टू कैंसिल हो गया। यहाँ पर आप एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम कैसे लेते हैं, नीचे वाली के आपस में मल्टीप्लाई कर दी, इसकी इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसकी इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो कर दिया, तो इस तरीके से आ गया। ऊपर जो under root B minus A जैसा चल रहा है वो वैसे ही चलता रहेगा, और इधर तो सारा कुछ कैंसिल हो गया है, बस माइनस का वन अपॉन सी बचा हुआ है, सी ऊपर चला जाएगा, केवल सी आ जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली केवल यहाँ पर सॉल्व किया गया है। अब क्या किया यहाँ पर, जब ये टर्म ऊपर जब जाएगा तो पलट जाएगा, ठीक है, तो क्या किया, इसको जब ये ऊपर जाएगा तो पलट गया, मतलब हो गया under root A B upon में ए माइनस बी, और बराबर में जैसा माइनस सी चल रहा था उसको वैसा ही चलने दिया। आगे क्या लिखा हमने यहाँ पर, ये अगर आप यहाँ से माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये इसके जैसा बन जाएगा, माइनस कॉमन ले लिया तो इसके जैसा बन गया, तो ये आपस में कैंसिल हो गए। अब इधर भी माइनस चल रहा है, इधर भी माइनस चल रहा है, तो दोनों ये भी आपस में कैंसिल हो जाएंगे, यानी कुल मिलाकर आपका क्या आ गया, सी आ गया अंडर रूट ए बी, जो बिलोंग करेगा किसमें, ए कॉमा बी में। यानी यहाँ पर जो आपके प्रूवमेंट में अगर प्रूवमेंट आता है तो प्रूवमेंट आ गया आपका, यही तो आपको प्रूव करना था कि this is geometrical mean of a a comma b, मतलब ये आपको प्रूफ करना था तो भाई प्रूफ हो गया जो आपके क्वेश्चन में दे रखा था। जीएम का मतलब होता है ज्योमेट्रिक मीन। लास्ट में क्या लिख दिया हेंस करके कि all the three conditions are satisfy, so Cauchy mean value the theorem applicable for the function. कितना आसान है, अगर आपने भाई रोले की प्रमेय अच्छे से देखी है या मीन वैल्यू Theorem अच्छे से देखी है तो आप ये भी बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। तो समझ में आया किस तरीके से आपको क्वेश्चंस को लगाना है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपको खुद लगाना है, आप अगर लगा के बताइएगा कि कितना आपका आंसर है। बहुत आसान है, इसमें भी वही करना है। ये फंक्शन आपको दे रखे हैं दोनों, इंटरवल भी दे रखा है। पहले क्या करेंगे आप, इस फंक्शन में वन पुट करेंगे, फिर इसी फंक्शन में आप टू पुट करेंगे, फिर इस वाले फंक्शन में भी वन और टू पुट करेंगे फाइव के लिए भी। उसके बाद क्या करते हैं हम, डैश निकालते हैं। तो आपको क्या करना होगा, इसका डैश निकालिए, फिर आपको क्या करना होगा, एफ डैश सी एक्स को रिप्लेस कर देते हैं सी में, यहाँ पर भी आप वैसे ही करेंगे, फॉर्मूला लगाएंगे, सारी वैल्यूज आपके पास होंगी और सी का मान आपको मिल जाएगा। बहुत आसान है, लगाकर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपका कितना आंसर आया। इसी तरीके से एक क्वेश्चन और है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको पहले इस चीज़ को सॉल्व कर लीजिएगा। कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे कि दे रखा है एफ एक्स बराबर x, x minus one, x minus two, तो पहले आप इसकी पहले अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स इतना आएगा, और ब्रैकेट में एक्स माइनस टू और चल रहा है, तो आपको फिर इसको भी अंदर इसकी ब्रैकेट सॉल्व होगी, इसकी इससे मल्टीप्लाई होकर सॉल्व होगा, मतलब जो भी आपका फंक्शन होगा इस ब्रैकेट को आपको सॉल्व कर लेना है। इस सॉल्व करने के बाद जब आपका ये और ये दोनों सॉल्व हो जाएं, फिर आप इन इंटरवल्स को आप इसमें रखेंगे वैल्यूज़ को, फिर उसके बाद इनका आ, क्या निकालेंगे, डैश निकालेंगे, मतलब एक बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे और फिर आप फॉर्मूला लगा देंगे एफ डैश सी वाला और आपका आंसर सी की जो वैल्यू है वो आ जाएगी। कमेंट करके बताइएगा कि किस किस ने लगा कर देखा, किस किस ने कोशिश करी, जो भी उनका आंसर आया है बताइएगा कितना आया। प्रैक्टिस के लिए हमने आपको ये दो सवाल बता दिए हैं और इस क्लास के आपको बता देते हैं ये हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है। तीनों थ्योरम्स जो थी आपकी रोले की और हमारी लैग्रेंजियन मीन वैल्यू और साथ में कॉची, तीनों हमारी कंप्लीट हो गई हैं। इसकी पीडीएफ आपको चैनल पर मिल, उस पर टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो वहाँ पर जाकर सर्च कर लीजिएगा, आपको वहाँ पर मैथ्स की जितना भी हम कुछ आपको पढ़ा चुके हैं वो सारा वहाँ पर मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट दे देंगे, तो जो नया है वो वहाँ से जाकर जो टॉपिक चाहे जो वहाँ पर अवेलेबल है वो पढ़ सकता है। तो आशा करते हैं सारे डिटेल में आपको बता पाए होंगे। कोई डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके भाई ज़रूर बताइएगा, पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। इस क्लास में इतनी रखते हैं, अगले क्लास में मिलेंगे अगले नए टॉपिक के संग। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।